बाहुबली anand mohan का क्या होगा? क्या anand mohan फिर से जेल जाएंगे? क्या फिर से उन्हें कोर्ट के द्वारा जेल भेजा जाएगा? जी हां, anand mohan को लेकर के आज एक बड़ा फैसला आने वाला है। नमस्कार, मैं हूं प्रियदर्शन और आप देख रहे हैं News four Nation. और बाहुबली anand mohan को लेकर के ये जो फैसला आने वाला है यह Supreme Court के द्वारा सुनाया जाएगा और इसकी सुनवाई आज Supreme Court में होनी है। दरअसल anand mohan, जिन्हें पिछले दिनों ही जी कृष्णैया हत्याकांड में नीतीश सरकार ने कानून में संशोधन के उपरांत जेल से बाहर निकाला था, उन्हें लेकर के उनकी जेल से जो रिहाई हुई थी, इसमें गोपालगंज के तत्कालीन डी एम जी कृष्णैया की पत्नी के द्वारा उनकी रिहाई को चुनौती दी गई है और इसी पर Supreme Court में आज सुनवाई होनी है। दरअसल इस मामले की जो पिछली सुनवाई थी वह पिछली सुनवाई सबसे पहले ग्यारह अगस्त को हुई थी और उस समय Supreme Court ने इस मामले में जो याचिकाकर्ता थे और दोनों पक्षों को सुनने के बाद कहा था कि आप इसमें एडिशनल काउंटर एफिडेविट फाइल कीजिए और उसके बाद सुनवाई की अगली तारीख यानी कि ग्यारह अगस्त के बाद जो अगली तारीख निर्धारित की गई थी वह छब्बीस सितंबर थी। तो छब्बीस सितंबर को इस मामले की सुनवाई टल गई और वह सुनवाई जो टली, उस सुनवाई टलने के बाद तीन नवंबर की तारीख तय की गई थी। तो आज तीन नवंबर है और आज तीन नवंबर को अब Supreme Court में इस मामले की सुनवाई होगी कि anand mohan को जेल से बाहर निकालने का जो नीतीश सरकार का फैसला था, क्या वह सर फैसला विधि सम्मत था, और अगर विधि सम्मत तो है ही, तो उसके बाद क्या anand mohan के बाहर निकलने से जिस प्रकार की चुनौतियों की चर्चा जी कृष्णैया की पत्नी कर रही हैं, क्या उस पर लेकर के अब कोर्ट में क्या दोनों पक्षों की ओर से जिरह होते हैं और उसमें क्या कोर्ट फैसला सुनाता है, यह सबसे अहम होगा। दरअसल अगर आप anand mohan की बात करें तो anand mohan पर आरोप लगा था कि वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में गोपालगंज के तत्कालीन डी एम जी कृष्णैया की जब भीड़ ने हत्या की थी तो इस भीड़ को उकसाने वाले, उस भीड़ का नेतृत्व करने वाले जी anand mohan ही थे और तब कोर्ट ने anand mohan को आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी। बाद में anand mohan की जो कारावास की अवधि थी वह पिछले वर्ष ही पूरी हुई, जिसके बाद लोक अभियोजक की हत्या को लेकर के इस मामले में उनकी रिहाई का जो अंतिम फैसला था वह nitish kumar की सरकार को लेना था। तो bihar सरकार ने अपने जो जेल मैनुअल होता है उस जेल मैनुअल में बदलाव किया, जिसके बाद anand mohan की रिहाई इसी वर्ष हुई है। लेकिन उनकी रिहाई होने के साथ ही यह पूरा मामला विवादों में घिर गया और anand mohan की रिहाई को लेकर के अब जी कृष्णैया की पत्नी ने इसे Supreme Court में चुनौती दी है, जिस पर आज इस मामले की सुनवाई होगी। और इन सबके बीच पिछले दिनों ही nitish kumar anand mohan के गांव सहरसा स्थित पचगछिया भी गए थे और उन्होंने अपनी दोस्ती को लेकर के वहां कई राग गाए थे।
तो ऐसे दौर में जब एक और anand mohan और nitish kumar की नज़दीकियां बढ़ रही हैं और उस बीच में अब सुप्रीम कोर्ट में anand mohan को लेकर के एक बार आज फैसला आएगा कि anand mohan का भविष्य क्या होगा। तो देखना है कि anand mohan को फिर से जेल भेजने का फैसला होता है या anand mohan के फिलहाल बाहर रहने की जो चीज़ें हैं वो इसी प्रकार से बरकरार रहती है। क्या होगा कोर्ट का फैसला, हम आपको अपडेट्स बताएंगे। आप हमारे साथ बने रहें news four nation पे।